राम राम जी सभी भाई बहनों को, मैं हूं babaramdas और आप देख रहे हैं baba ki khari khoti। मैं पिछले दो दिनों से यात्रा में था, इसलिए कल परसों कुछ मैं वीडियो नहीं बना पाया। आज इस समय हरियाणा की काउंटिंग चल रही है, सब इलेक्शन हुआ था और अभी तक के जो रुझान है उसमें बीजेपी आगे चल रही है। जो 50 और 33, 34, 35 का आंकड़ा दिखा रहा है, 50 बीजेपी और 33 या 35 कांग्रेस। मैं अभी भी उसमें भी अभी तक भी थोड़ा वेट करना चाहूंगा क्योंकि वो आ, पूरी तरह अपडेटेड डाटा नहीं है और मैं ये महसूस कर रहा हूं कि इलेक्शन कमीशन का डाटा रियल टाइम डाटा से लगभग 45 मिनट पीछे चल रहा है। क्यों? क्योंकि आ, मेरा एक मित्र जो है वो जुलाना में जहां काउंटिंग हो रही है विनेश फोगाट की, वहां से रिपोर्टिंग कर रहा था मुझे, और जब जब इलेक्शन कमीशन विनेश को हजार बारह सौ वोट से पीछे दिखा रहा था, तब इनफैक्ट विनेश 6000 से आगे चल रही थी। अभी की लेटेस्ट रिपोर्ट है कि विनेश 12000 से आगे चल रही है और विनेश ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट चुनाव जीत चुकी हैं। हालांकि अब इलेक्शन कमीशन का डाटा भी उनको दो या ढाई हजार से आगे दिखा रहा है, पर एक्चुअली वो 12000 से आगे हैं। इसलिए इलेक्शन कमीशन के डाटा पे मैं पूरी तरह अभी भी जो है उस पर डिपेंड करके मैं अपना एनालिसिस नहीं करूंगा। मैं ये कहूंगा, पर एक बात तय, वो ये है कि कमोबेश आंकड़ा कुछ कुछ ऐसा ही रहने जा रहा है। इसमें कहीं से कोई गुंजाइश अब नहीं बची है कि बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनके उभरेगी। वो अभी जो 50 के आसपास है बीजेपी, 45 भी जा सकती है। जो अभी कांग्रेस 30 32 के आसपास है वो 35 38 भी आ सकती है। इसमें देखिए इतनी क्लोज फाइट हुई है। मैं अच्छा मैं पहले दिन से आपको याद होगा मैं कह रहा था कि भैया बहुत क्लोज इलेक्शन है, कुछ नहीं कह सकते आप। बीजेपी ने बहुत जबरदस्त कमबैक किया है और जीती हुई बाजी हार गए हैं। अगर आप मेरे से आज से 3 या 4 दिन 5 दिन पहले की एक वीडियो मेरी अगर आप उठा के देखेंगे तो उसमें मैंने हेडिंग ही ये लगाई थी कि hudda जीती हुई बाजी हारे। हालांकि hudda ने भी उसके बाद रिकवर किया, वो मैं अभी बताता हूं कैसे। तो बीजेपी तब जो पूरी तरह हारी हुई थी वो कैसे उसने कमबैक किया। बीजेपी ने सबसे पहला काम तो ये किया कि एक खबर उड़ने दी, चलने दी, हार गए हार गए हार गए।
और hudda समर्थकों को यह विश्वास दिला दिया कि hudda तो जीत गया, कांग्रेस जीत गई। तो जो इससे क्या हुआ, non Jat पोलराइजेशन, hudda समर्थक जो है एक टांग पे उछलने लग गए। उनकी जो गुंड, मैं उनको hudda के गुंडे बोलता हूं तो ऐसे ही नहीं, मैं बड़ा सोच समझ के बोलता हूं। तो hudda के गुंडों के गुंडागर्दी 10 गुना बढ़ गई, गांव में धमकाने लगे और बीजेपी ने इस माहौल को सक्सेसफुली 20 दिन तक चलाया। 70 सीट आओगी, मारी तो 15 भी कोन्या, हम तो हार गए, हार गए, हार गए। शहरों में भी, गांव में, हर जगह हार गए, हार गए, हार गए, हार गए। और इसका उद्देश्य था कि बीजेपी non Jat वोटर को पोलराइज कर रही थी, उनको डरा दी कि ये अड्डा के गुंडे आ गए। और वो जो खर्ची पर्ची वाली थी ना, ये तो हमारी नौकरी लग गई, hudda जी ने 2 लाख नौकरी बांटनी है, 2000 मेरे बांटते आऊंगी, मैं तो उनको उसको वो नौकरी दिवाऊंगा जो मेरे को 50 वोट दिलाएगा अपने गांव से। इस प्रकार जो hudda के जो एमएलए कैंडिडेट थे, जो चुनाव प्रत्याशी थे, वो जो बयान चल रहे थे, इससे क्या हुआ कि non Jat पोलराइज हो गया और non Jat का पोलराइजेशन प्लस दलितों की नाराजगी, ये एक हफ्ता पहले, चुनाव से एक हफ्ता पहले, यानी 28-29 अक्टूबर के सितंबर, अक्टूबर के आस, सितंबर के आसपास एकदम क्लियर हो चुकी थी। चुनाव से एक हफ्ता पहले एकदम क्लियर था कि भैया दलित को दें वोट और non Jat हो गया पोलराइज। वहीं से चुनाव पलट चुका था। अभी तक तो hudda की और स्थिति खराब थी, क्योंकि अच्छा मैं एक जुलाना सीट पे आपको एनालिसिस करके पूरे हरियाणा की पिक्चर बता देता हूं। जुलाना में एक अकेला ओबीसी था बीजेपी की तरफ से, 4 जाट लड़ रहे थे, एक लाठर, एक ढांडा, एक राठी और एक दलाल। ढांडा सबसे आगे चल रहा था क्योंकि जाटों के 12 गांव है, ढांडा 35-40 हजार वोट है, जाटों का ज्यादा वोट ढांडा तक, ढांडा को जा रहा था। 2 दिन पहले तक चुनाव में ढांडा विनेश से बहुत आगे था, सॉरी ढांडा, सॉरी सॉरी लाठर, 2 दिन पहले तक, ऐसी मुझे सूचना है, क्योंकि मैं जुलाना को विशेष तौर पे कवर कर रहा था। चुनाव से एक दिन पहले hudda साहब ने खुद, deependra ने नहीं, खुद bhupendra hudda ने जुलाना के लाठर जो सरपंच चौधरी लोग थे बड़े, उनके आगे फोन पे, फोन पे, हालांकि बात फोन पे हुई है, लिटरली पकड़ी धर दी, भाई जाटों की इज्जत का सवाल है, आगे थारी मर्जी है।
अगर जाट वोट कंसोलिडेट नहीं हुआ और इसी तरह बटा तो फिर देख लियो तुम, जाटों की इज्जत का सवाल है। और 5 तारीख को सुबह वोट पड़ने थे, 4 की रात में लाठर गोत की बैठक हुई, फिर उन्होंने डिसाइड किया कि ठीक है जी वोट विनेश को जाएगी, और रात में पूरा इलेक्शन पलट गया और लाठर वोट, ढांडा वोट और दलाल वोट, ये 3 मेन वोट हैं। राठी का तो एक गांव है, तो सारा लाठर, सारा ढांडा, सारा दलाल, पूरा जाट भाईचारा विनेश के पीछे आ गया। यही कहानी हर जगह जाटों के गांव में हुई है। तो ये जो आपको 35 सीट दिख रही है ना, ये, ये भी इसलिए दिख रही है क्योंकि hudda साहब जाटों का पोलराइजेशन करने में आखिरी रात में कामयाब हो गए। और जिन सीटों पे चार चार जाट खड़े थे, आप देख लियो लाठर के दो तीन हजार वोट आऊंगी, चार हजार मुश्किल से। वो लाठर जो कि चालीस हजार वोट, पैंतीस हजार वोट लेने चाहिए थे, ढांडा के पंद्रह सोलह हजार अठारह हजार वोट होने चाहिए थे, दो हजार वोट पाओगा। वो कविता दलाल पांच छह हजार वोट थे दलालों के, हजार वोट से नीचे रहेगी, सारी वोट कहां गई? तो गोत्र की जो भी खींचतान थी उसको भूल के जाटों ने एक जगह वोट डाली है इस चुनाव में। पोलराइजेशन की इंतहा तब हो गई जब चौटाला परिवार का सूपड़ा साफ हो गया। बेशक इनेलो जजपा कितनी खराब मतलब हालत में थी, फिर भी इनकी व्यक्तिगत निजी सीटें तो मतलब होती थी ना, वो तो जीतते ही थे। तो अब है चौटाला हार रहे हैं, एक वो अर्जुन है, एक वो दिग्विजय है और एक आपका ये दुष्यंत है। मतलब चौटाला परिवार के अपने लड़के भी चुनाव हार रहे हैं, ये सोच लो जाटों की पोलराइजेशन। और इसी ने पूरा का पूरा चुनाव डिसाइड किया। और इसी पोलराइजेशन की, अच्छा ये देखिए, अब है को भी वोट नहीं देनी, कांग्रेस को देनी है। आखिर जाटों ने ये डिसीजन लिया तो ये कब लिया जाता है ऐसा डिसीजन? चुनाव से एक दिन पहले, एक रात पहले। और आजकल व्हाट्सएप का जमाना है, कन्वे हो जाता है सारा किसको वोट देनी। तो सब अभी तक का, जैसे मैं आपको बताऊं, मैं चलिए अभी लेटेस्ट अपडेट कर देता हूं आपको।
अड़तालीस छत्तीस। तो ये फाइनली डाटा कहां जाएगा? मेरा अंदाजा है कि ये डाटा पचास पैंतीस के आसपास कहीं टिकना चाहिए। एक दो तीन सीट ऊपर नीचे हो सकता है, पचास की जगह पैंतालीस छियालीस सैंतालीस भी रह सकती हैं, पचास की जगह बावन भी जा सकती है बीजेपी। पर इतना तय है कि बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनके चुनाव जीतने जा रही है। स्पष्ट बहुमत अब तक तो आता दिख रहा है। हो सकता है एक आधी दो चार सीट से दो एक सीट से कम भी रह सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि जब इतनी क्लोज फाइट होती है ना जी, तो गांव के अलग-अलग ईवीएम खुलती है, तो कौन से गांव में अचानक तीन हजार की लीड कवर हो जाए कोई पता नहीं, एक गांव में तीन हजार की लीड कवर हो जाएगी। और कम से कम बीस पच्चीस सीट ऐसी हैं जहां अभी भी मार्जिन जो है पांच हजार के अंदर है। बहुत सारी सीटें तो ऐसी हैं जहां मार्जिन अभी भी एक हजार के अंदर है, अभी भी बहुत सारी सीटें हैं जिसमें up down up down up down चल रहा है। इसलिए चार पांच सीटों का हेरफेर हो जाना कोई बड़ी चीज नहीं। पर चाहे कुछ हो जाए, सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी बनेगी। चार निर्दलीय अब तक जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं और चारों भाजपा के संपर्क में है, जिसमें से तीन तो भाजपा के ही खड़े किए गए। अच्छा, बीजेपी ने एक बहुत स्मार्ट वर्क इस बार किया कि बहुत सारे निर्दलियों को जानबूझ के खड़ा किया और उन्होंने चाहे थोड़े ही सही कांग्रेस के वोट काटे। अभी भी पूरा एनालिसिस तो थोड़ा ठहर के होगा, शाम तक ही हो पाएगा, पर जो मुझे अब तक दिखाई दे रहा है, भाजपा को संजीवनी मिली कहां से? दक्षिणी हरियाणा पूरा भाजपा ने स्वीप कर दिया, मतलब अहीरवाल जो क्षेत्र था वो भाजपा उसमें अच्छी बढ़त लेगी और बाकी जो सो कॉल्ड hudda के स्ट्रांग होल्ड्स थे वहां भाजपा ने बहुत कांटे की लड़ाई लड़ी। जो जाट बेल्ट थी वहां भाजपा बराबरी पे है, आने दो डाटा। कहने का मतलब Non Jat वोट इतना जबरदस्त भाजपा के पक्ष में गया। उसी तरह बागड़ जो एरिया कहलाता है उसमें ज्यादातर सिरसा, हिसार और थोड़ा सा भिवानी का एरिया आ जाता है, जो रेगिस्तानी बेल्ट है हरियाणा की, उसमें भी जो बढ़त मिलनी चाहिए, हालांकि उसमें इनेलो बिल्कुल ही जीरो हो गई, वो इनेलो का गढ़ था वो एरिया, वहां पे इनेलो बिल्कुल जीरो हो गई, उसका फायदा कांग्रेस को मिल गया। और सबसे अच्छा जो परफॉर्म कर रही है कांग्रेस मेरे हिसाब से, जो कि मेरे लिए बड़ा सरप्राइजिंग भी है, वो है साहब अंबाला, यमुनानगर, जगाधरी, नारायणगढ़ एरिया में बीजेपी को एक और बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है, वो जीटी रोड बेल्ट से मिला है। और जीटी रोड की तकरीबन सारी सीटें, तकरीबन सारी बीजेपी जीतने जा रही है। तो ये तो साहब अभी थोड़ा सा शुरुआती रुझान है, पर एक बात तय है, हरियाणा में जाट पॉलिटिक्स के दिन पूरे हो गए, ये पक्का मान लियो। क्यों? क्योंकि नॉन जाटों ने तीसरा चुनाव जाटों को हरा दिया। यस, अभी मैं एक ज्योतिर्मय पे एक इलेक्शन एनालिसिस कर रहा था उनके साथ बैठ के, मैंने कहा जी ये कांग्रेस और बीजेपी की लड़ाई नहीं थी, कांग्रेस की तो बिल्कुल नहीं थी, hudda के आप फिर भी कह सकते हो। तो ये लड़ाई थी जी जाट non Jat की, और बीजेपी बहुत सफलतापूर्वक non Jat वोट को जाटों के खिलाफ पोलराइज करने में सफल रही, पहली बात। और बीजेपी का एक ही प्लैंक था कि अगर hudda की सरकार आई तो गुंडागर्दी की सरकार होगी, लूट खसोट भ्रष्टाचार की सरकार होगी, सुशासन नहीं रहेगा। और hudda के गुंडे धौल कपड़िए, हुंडा hudda के बदमाश, hudda के लुटेरे हर गांव में लूट मचाने के लिए उनने अपने धौल कपड़े निकाल लिए थे। और वही खर्ची पर्ची 20 लाख रुपए दे के नौकरी लग गो और 10 साल के बदले का डो। तो non Jat politics जो Khattar साहब ने शुरू की थी। अच्छा, आज से कुछ दिन पहले तक बहुत लोग Khattar ने हरियाणा का नाश कर दिया, या कर दिया, वह कर दिया। अरे भाई, Khattar ने वो हरियाणा बना दिया, Khattar ने हरियाणा को वो पॉलिटिक्स दे दी। और एक बात बता, एक बार मैंने और एक वीडियो में कही थी, मैंने कहा Khattar ने जो जाट non Jat का जो फॉर्मूला दिया है ना, उसको बीजेपी ने तकरीबन हर प्रदेश में लागू किया है। और कोई भी जो डोमिनेंट कास्ट है उस राज्य की, उसके खिलाफ बाकी सारे समाज को पॉलिटिकली पोलराइज कर दो, वोट बैंक। तो ये hudda ये Khattar साहब की देन है सर। और ये अगर आज बीजेपी जीत रही है, जीत जाती है, तो मैं इसको आज भी Manohar Lal Khattar की विजय मानूंगा, उनकी पॉलिटिक्स की विजय मानूंगा, उनके सुशासन की विजय मानूंगा। उन्होंने जो डिजिटल हरियाणा बनाया था, उन्होंने जो शेर और बकरी को एक घाट पे पानी पिलाया था, उन्होंने जो जनता की सच्ची सेवा की थी, ये उसकी विजय मानी जाएगी। उन्होंने जो हरियाणा का जो वंचित शोषित समाज था, जो हरियाणा के सामंतों की के अत्याचार, सामंतों का जो मौखिक, अच्छा सामंत क्या अत्याचार करता है, मौखिक अत्याचार है आजकल, फिजिकल नहीं रह गया, मौखिक अत्याचार से जो निजात दिलाई है हरियाणा को, ये उसकी जीत है। अभी भी बारह, इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूं बारह बज के पच्चीस मिनट हुए हैं, एक बजे के आसपास जो रुझान होगा वो फाइनल होने जा रहा है, फिर उसमें एक दो सीट का अंतर आएगा और मेरा अंदाजा है कि ये रुझान पचास पैंतीस प्लस माइनस दो तीन, तो पचास से अगर प्लस हो गया तो बावन तिरपन, कम हो गया तो सैंतालीस अड़तालीस, मतलब स्पष्ट बहुमत भाजपा को मिलने जा रहा है, प्लस निर्दलीय सब भाजपा के साथ रहेंगे, इसलिए भाजपा एक कंफर्टेबल मेजोरिटी के साथ सरकार बनाने जा रही है। मैं हरियाणा की जनता को मुबारकबाद देता हूं साहब, मेनी मेनी कंग्रेचुलेशंस कि आपने एक राष्ट्रवादी सरकार को हरियाणा में रिपीट किया। अब हरियाणा में गुंडागर्दी नहीं चलेगी। अब जो शंभू बॉर्डर वाले ना देख रहे थे कि hudda आओगा तो हमने दिल्ली ले जाएगा, ये वो भी भाई साहब अब समय आ गया है कि अब आप लोग प्लीज शंभू बॉर्डर से तंबू पट दो, बहुत हो गया, क्यों क्यों पंजाब का नाश करने पे लगे हो, क्योंकि अब आपकी दिल्ली आने की संभावना अगले पांच साल के लिए तो खत्म है। बाकी एक भाई, एक संदेश जाटों के लिए भी है कि भाई साहब डोमिनेंट कास्ट की पॉलिटिक्स के दिन खत्म हो गए, पांच साल और अब Non Jat के साथ प्यार से, भाईचारे से, प्यार मोहब्बत से रहना सीख लो। जाटों की सत्ता अब हरियाणा में कभी नहीं आएगी। अगर दस साल की एंटी इनकम्बेंसी के बाद भी अगर तुम बीजेपी को नहीं हरा पाए, इसका मतलब जाट और Non Jat की जो पॉलिटिक्स है वो परमानेंट है। जब तक तुम्हारी गुंडागर्दी चलेगी, Non Jat तुम्हारे खिलाफ इसी तरह पोलराइज होगा, ऐसे ही तुमको बार बार चुनाव में हराएगा। और शाम को मैं एनालिसिस करूंगा देश वाली बेल्ट का, रोहतक, झज्जर, सोनीपत, ये खास तौर पे थोड़ा सा जींद, थोड़ा सा पानीपत, सोनीपत से लगा हुआ इलाका, ये जो जाट डोमिनेंस का इलाका है, यहाँ पे कांग्रेस और बीजेपी की कैसी लड़ाई हुई है और यहाँ पे नॉन जाट्स कितने कंसोलिडेट हुए हैं, ये शाम को एनालिसिस होगी। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। शाम अभी अभी भी मैं पूरा एक एक सीट का एनालिसिस करूंगा, शाम को आपको बताऊंगा कि क्या होने जा रहा है। फिलहाल advantage to BJP, advantage to Nayab Singh Saini, advantage non Jat politics. आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much sir.